असलाम अलेकुम मैं टो फैमली कैसे हैं आप सम मैं भी बिल्कुल ठीक हूं तो आज मैं आप लोगों को वफल बनाना बता रही हूं क्योंकि यह मैंने मेरे हस्बिन इंडिया गयते तो मैंने उनसे वफल मंगा था तो यह जैस वाला यह लेक्रिक वाला नहीं है तो मैं इसके इन्टों काुवा नकुआ आप लोगों को मनाना बता हूंगी तो मैंने इसको पहले ना अब बनारहा हुए हम तो इसको मैंने तेल कर दो दो कर कि दी अधियाए तिह अद्शो हम चुली में ढ़के रखते हैं पहले को मिक्स कर लेते हैं इह इधर मैंने टेवल्ल एलिया न् बेकिंग पॉडर दालेंगे दालेंगे रफ टेबल एस्पून है तो मैं इसे हाफ डालूंगे इस हाफ टेबल एस्पून हो गया अब ये इंग्रीडियन को हम अच्छी से मिक्स कर लेते हैं मिक्सिंग के लिए हम एक बैटर रेडी करेंगे इधर मैंने एक अंडा ले लिया है और इसके अंदर हम दाल देंगे अंडे को अच्छे से बीट कर लेंगे एक कप दूद दाल देंगे इसके अंदर अंदर में अंडे में एक कब दूद दाल देंगे इसके अच्छे से बीट करके और यहीं बीटर से अफ़ आयसा मायदे को मैं अच्छे तरीक से मिक्स कर लेंगे कि यो ये इन चंड़ कर लेंगे आपको बिगर अधर का बनाना पताओंगे और नमकीन भी आप इससे बना सकते हैं विजी कब्राइब तो बंणा बताओंगे और बिना और यंदे का भी बनाना बताओंगे वोफल से बहुत सारे आटम आप दोगों को बनाना बताऊंगी बहुत सारे श्टाइट के बनते हैं तो यह मैंने बहुत अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया है अच्छी तरीके से एक बैटर बनाना है हमको इसको यह मैं तुड़ा तुड़ा इसमें डाल के और इसको मिक्स कर लेंगे यह पूरा जाएगा एक को एक बैटर से रेडी करने आप अच्छी तरह से हम गोल गोल इसको घुमाएंगे ज्यादा गोचा गाजी नहीं करेंगे इसको इस तरीके से क्लॉक्वाइज रूमाना है जो मेरे पास बचा है वह मैं पूरा डाल गूंगी से बस इसको इस तरीके से अच्छी से मिक्स कर लेंगे अच्छी से मिक्स हो गया बहुत ज्यादा पत्दा नहीं बहुत ज्यादा थीक नहीं और मैंने वैट उसको गरम करने के लिए रख दिया है वाफल मेकर को तो मैं इसमें टेबल इस्पूनी यह एक चम्मज भर के दाल रहे हैं तो यह गरम हो गया पांच मुट मैंने इसको गरम होने के लिए रख दिया था चिप देवाइब को और मैंचे को बंड करेंगे न को इसमें छेकर पूरी इसमें पहल जाएगा तो मैं थोड़ा से दाल देदी उते हूं कर देंगे में कि एक साइड में जेगा पकाएंगे फिर इसको पुल्टी करेंगे 5 मिल्ट इसको छोड़ना है एक साइड में completely क्युल्ड शुल्ड अवह ज्यदा फास्नी हो जया da sloh nie medium मन इसको यहाइए क्रिसी पेंड़किता है इसको सलगें अग्रिस्पी जाए दिए को एकक्रिस्पी तो जही दिर में निकाल को अचुल यंदी डालें है कि यह भोगी तो इसको निकाल लेिए मैं और इसी तरीके बना सब्सक्तातद जע़ा ना में तो भी तृट ठाकाए बनाना और हम राहन चोकलेट और में युटॉट शेखें चाकलेट कर सबस्सकी इसी तरीके से बनानता है कि अधिक यह देखें मैंने वक्षा रेडी कर लिया है इसके पर में रख दूंगी इसके पर आप जो भी फ्रूट थाना चाहिते हैं यह भी रख सकते हैं इसके पर मैं अब आप दालोंगी इस तरीके से जो भी फिलिवर आप रखें जो भी आपके बच्चे खाना चाहते हैं इस तरीके से चॉकलेट को मैंल करके ना इसके पर मिठी बच्चे लोग जो खाना पसंद करते हैं इस तरीके से आप तो यह वफल ने टी हो गया है हम इस तरीके से इसको खाएंगे अ का पकड़ों के लिए प्लीट साहिल से काट लोग ने काटे से काटे से काटे लोग अब लोग अब चाहिते हैं अब पसार कितने सार वाफ़ल डान तो यहां पर मैं आ गई की सब्सक्राइब और बनाने जा रही हूं आज मुर्ग मुसल्म तो यह आज हमारा लएनच बन रहा है मुर्ग मुसलम तो इदर मैंने अक्षी चिकन ले ली थी और इस इसको है, मैंने सिप्सक्राइब निकाल या 除 aan विफखे हैं, और इसको पूरा किलीन कीत तैछा कि wannis कि पानी भरके लेना है उसके अंदर नमक डालना है वेनिगर डालना है सिर्का आदा कब और इसको अंदर डिप करके घंटे के लिए रख देना है तो इसमें बलड वगेरा जो भी अंदर गंदर रहेगा ना पूरा निकल जाएगा और पेट के जो नीच लेके हिससे इसको हम पहत डाल के अच्छे से अंदर से क्लीन कर लेंगे तो बलड वगेरा सब निकल जाएगा उसका पर हम आपी रेडि कर लेते हैं मसाला पेले चिकन को मेरिनिट करके रखना है तो इसमें मसाला क्या जाएगा तो मैंने खूपरा ले लिया है बदाम ले लिए है इदर आप या खशकश और तील दोनों दाल सकते हैं और इधर मैंने सारे अख्य मसाले ले ले लिए अख्या धनिया, जीरा, सौंप, काली मिर्च, छोटी लाइची दाल चीनी और अख्यलाल मिर्च, सौंप तो यह सब को हम भून के इसको थोड़ा सा रोष्ट करके और इसका दरदरा सा पीस लेने अख्य मसाले को, तो दरदर आसा पीस के पॉड़र जसके हावारा और यह जो काजू, जाए बदाम और खूपरा और तील मे ले लिए ना इसको पीस के पेस्ट बना देना है, फिर बताती नमें कैसे लगाना है, अभी सारे मसाले को मैंने पीस लिया था है तो सब मेरा एकी कुन अपने हिसाप से टेबल स्पून दालना इतीम टेबल स्पून इसके बार इसमेर डाल देंगे निया ऑडक्राइब दो चम्छ है मिरची पोडर अपने हिसाब से पटना लग मिलची खानाजानाँ है हल्दी उसके बार यह गरव मसाला पैर वह जब के बार और उसमें दालेंगे इसमें इसमें दखिने जिए करने कि जब अगणिद गुर्छाहि चिकन करें छोड़ दें ३ğ तो उस नहीं है तो आप एक लेमन डाले बड़ा घूस इतना जादा इसमें देखिऊ तो मैं दो तो मैं आधा है बेढ़िए घाल रहे हूं और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा चाट Masala और पीस के याधो आद दें इसमें दखी भी नहीं डालना है यह अभी नमक दालेगे अब कुछ में लूग टैलियें कि पूरी चाह्मची पर हमको लगाना है रे अब क्यां यह क्ला जोगा लेती हो मध्यरी चाहिक यह नमक डाले को अथ्रीो नमक दें एक खया। अची तरीकी से पहले इसको मिक्स करना है अब इसको हाग से लगे तो मां बताती हूं पहले कैसा लगाना है चिकन के अंदर सबसे पहले ना ये बॉल आगे मैंने यह में आखना हम इसकोड बाखन कर लिया है, ये फो पर चाहर भान, मेरे पास आउना में बागे यच्वाई लिप को यह डाया लिए। अजर भागे लगा लिए जाओ में ये को जा गगा है। कहले मशाला लगा लेते हैं तो मैं अभी नहीं एंड आलनोंकि परो mean टालें हैं ह कि मसाला हमारा अच्छी अच्छी से में सो गया ह brands नहीं है सब जगां से अच्छे ताकि सब जग अच्छे से लग जाए मसाला पूरी चिकन पर लगाना है हमको और इसके अन्दर भी लगाना है मैंने अंदर अच्छे से धूल लिया इसको अच्छे से पहले लगा लेते हैं अच्छे से मसाला लगा लिया है और इसके अंदर दालेंगे बॉयल एक मैंने तीन अंडे को बॉयल करके रखा था इसके पीट में दाल देंगे अंदर जितना आता है उतना मैंने तीन करा था अब यह दूनों पैर को हम इस तरीके से पकड़ के ना इसको रवर्बंड लगा लेंगे ताके भागी नहीं मेरे पास इतर रवर्बंड है तो मैं यह पैर में लगा लेते हैं तो इसको रख देंगे हम मेरीनेट होने के लिए जब तक हम मसाले वगेरा दूसरा काम कर बनाओंगी और इहर बना लें मत्र को लए हो टो इतर हम दाल देंगे मैंने जह इदाला हुआ है और इसमें काली मिरेज लाह को पीडाल दालचीनी साथ मेना पुलाओ मेना इसका साथ किते अन्यवस्ट अफट चलक तै वह बहुत अच्छा लगता है वीह दाल देंगे और तरहा जियावा नहीं दाल देंगे द्रक लसुन, दालें फ़ल्केश थोड़े मसाली के अंदर दालेंके अधरकलशून कप्तेज दू टेबल के मसाली के नाषिट वेस्ड़न कादने पश्पीर, हाँ नहीं दाल देंगे फिर दालें के अधरक लसे पनी मगज़ेक्चा है को दाल देंगे एक कमातो एक आदू को मैंने बड़े बड़े पीज काटके रखा था धूंके मटर हम बाद में दाले होगे और इस केंदर ना मैं थोड़े मसाले दाल देंगे धन्या में दाल देंगे और आलो को गलने भी छोड़ देते हैं और मासाला फिर हम बाद में अच्छे से भूल लेगे अच्छे से अच्छे से बूल लेगे अच्छे सब मैंने सारे नॉर्मल मसाले दाल दिये हैं नमक डाल देंगे गोट धाली दाल देंगे शाबल दाले लेगे सब गण गण दाले में मैं ने पेज दाला था देखिया नat ज्यादा तेल नहीं दालना आसमे मेरे मैंने मेर्टि करके फ्राइक करना तो देमेडी मांच पेश्को रखा है यह साइट हो जयाना तक तर आशे अब चारो साइड इसको अच्छी से फराई कर लेंगे, इसको फराई होने टायम लगीगा, क्योंकि अंदर तक हुनी है चिकन, तो इसको छोड़ देते हैं, होता रहेगा और इसका हम ग्रेवी रेडी कर लेते हैं, और इधर मैंने मट्रपुलाओ को पकने के लिए छोड़ द मेरे पास बड़ा नीटा छोटा था तो इसमे चिकन नहीं आ रही थी, तो मैंने पड़ाई में रख दी हो, अब इसकी ग्रेवी रेडी कर लेते हैं, इसके अंदर मैंने डाल दिया तेल, इसके अंदर दाल देंगे अद्रक लस्टन का फेस्ट, और प्याज को मैंने ग्रें नीटो, कोकोनट, और बादाम, और पिल, यह सम मैंने डाला, काजू, खश्कल, ड्राइफुर्ट जो भी आप दालों तायके दाल सकते हैं, इसके अंदर मैंने पीसे लिया तो अब कोच्छे तरीके से, पेस्ट बना दिया, वहम इसमें डाले हैं, खोड़ा पानी दाल के द पड़ता है, बस काजू, बादाम, और जो इसके साथ मैंने तील खश्का जो पीसे के ना वही दालते हैं, और अख्खा गरा मसाला जो मैंने जिसा होगा ता दर दरा सा, अख्खा दनिया, मिर्ची, लोंग, काली, यह सम डाले हैं, उसको अच्छे से बुने हैं, उसके से ब इस तरब फूल कर दिया, अब वो इदर फराई हो रही है, यह साइड में हो गई थी, आप इस तरब भी प्राई कर लेंगे, और इसका गिरीवी रेडी हो रही हो रही है, इसको भी भूनना है, भून लेंगे अच्छी तरीके से, फिर इसमें हम दालेंगे किरीम, दही, प्र मेथी तालेंगे हम लोगे भूनने के बाद अब आझेयों लाओ वाओ कर दो कर दो कर देखिए तेखिए पुर्फजु के पर देखिए वोड़ टेश्टि दिखने में देख रहा है और इधर मैंने पुलाव भी कर दिया तो हम चलते दस्तर पर दस्तर लगाएं चलिकारे बक्राइब की इस अरव करते हैं डिलिग मेरे ताफ सबीटा आफ सबयावती है हुआवस, तैस तरीके से मातरी है शे माता है ना या जने मेरे जसे मातरा है मेरे जिलीजे बाई अटे सो पातान गला यार, किसी बाद एकीन है विए नार्ब काथ्प्रियों विए तिशादी वोड़ा है विए बफट भया विए भी खाना हो गया था दुपेर में तो हम लोग ने थोड़ा सा रेस्ट किया और फिर बाद मेरा हम चले गए तो शॉपिंग के लिए क्योंकि फ्राइड़े वाले दिन मैंने कप्टे की शॉ बछा रहा है जहां कोई आपनी नहीं कोई पैचान नहीं है तो मैं थोड़े सो बर बशाफ भारतं भी मैंने घर जिर से लिया तो मैं जब पहीं करेंगा तो मैं क्या क्षक्ट लिया ऊस वूब में अब चाहिए मतलब हाउस औल आइटम पुरा यहां पर मिलता है तो मैंने ले लिया तहा हुआए तो जो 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 जोबिध के लिए चाहिए पूरा तो नहीं है थोड़ा बूत सामान ले अगे हता जो खास अभी चाहिए ना जैसरे कर देखिसमें एक एक फ्राइपन कटिंग बना ले क्योंकि वहां पर जर्मानी में होटल वागेर इतने अच्छे नहीं है वेज और नॉन वेज उदर पे थोड़ा मसला है उदर पे नॉन वेज भीम को हलाल हराम सब देखना पड़ता है इसलिए मैंने सोचा कि घर में कुद अपना कुछ अपने तरीके से बना के कुछ थोड़ा सा स्टाइटिक में खा ले वहां भूमने होटल वागेरा सर्च करने फिर इसको थोड़ा टायम लगेगा तो इसलिए मैंने खाने पीने का भी सामान थोड़ा दिया है तो मैं बेकिंग को बताऊंगी बरतन कपड़े मेंने क्या क्या दिया है तो देखिए सब आप रेस्इपी आप लोगो को कहुआ का सामन में बनाओंगी और सेपी खाने का सामन जो में देने वाली वह भी रेसिपी में आप लोगों क्या आप देने वाली हुद तुर मैरे ब्लॉकों में यहीं करती हुआ है झाल